नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ। तो चलिए देर न करते हुए हम शुरू करते हैं। तो देखिए पहला प्रश्न दोस्तों, पहला प्रश्न आपका है, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, यदि उनका मासा पंद्रह हो तो दोनों संख्याओं का लासा ज्ञात कीजिए। तो देखिए सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, तो दो संख्याओं का अनुपात बोला तीन और चार है, क्या है? तीन और चार। तो पहली संख्या मान लेते हैं तीन है ये, और दूसरी संख्या जो है सो चार है, क्या है? चार है, और उनका मासा पंद्रह है। तो इसमें भी हम पंद्रह से गुना कर दीजिए, इसमें भी पंद्रह से गुना कर दीजिए, और इसमें भी जो है सो पंद्रह से गुना कर दीजिए। अब इसको गुना करते हैं तो ये पैंतालीस आता है, और ये हमारा कितना आता है? पंद्रह चौके साठ, कितना आया? साठ आया। तो बोल रहा है दोनों संख्याओं का लासा ज्ञात कीजिए, क्या? लासा यानी LCM ज्ञात कीजिए। तो आप लोग एक फार्मूला पढ़े होंगे, मैंने बताया था आप लोगों को, LCM गुने HCF बराबर पहली संख्या, क्या? पहली संख्या, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, दूसरी संख्या। अब जो है देखिए, अब यहाँ जो है पहली संख्या 45 है, क्या है? यहाँ पहली संख्या जो लिखे थे तो ये 45 है, दूसरी संख्या कितना है? तो 60 है, यहाँ 60 लिख दीजिए। अब हमसे क्या ज्ञात करने बोला? LCM, लासा। तो लासा को x मान लीजिए या यूं ही रहने दीजिए, जैसे भी करना है। और HCF, HCF यहाँ कितना है? तो यहाँ दिया हुआ है 15 दिया हुआ है, यहाँ 15 लिख दीजिए, बराबर का चिन्ह दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा और लंबा मैं करके समझा रहा हूँ। चलिए x बराबर यहाँ 45 गुने साठ कीजिए और ये 15 बटा में आ जाएगा। यहाँ भी आप काट काट सकते हैं, लेकिन मैं समझाने के लिए थोड़ा सा लंबा किया हूँ, ठीक है। तो क्या है, पंद्रह तिया पैंतालीस और ये छः तिया अठारह, x बराबर कितना आ जाएगा? तो x बराबर ये साठ है तो छः तिया अठारह आ जाएगा, यानी एक सौ अस्सी आ जाएगा दोस्तों। क्या आएगा? एक सौ अस्सी। तो LCM कितना आया? तो एक सौ अस्सी। यही हमारा आंसर हो गया दोस्तों। तो सही आंसर सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए दूसरे नंबर प्रश्न दोस्तों, दूसरा नंबर प्रश्न आपका कह रहा है दो संख्याएं चार और पांच के अनुपात में है और उनका गुणनफल इक्यावन सौ बीस है, दोनों संख्याओं का मासा ज्ञात कीजिए। यहां महत्तम समापवर्तक ज्ञात करने के लिए बोल रहा है, क्या बोल रहा है? महत्तम समापवर्तक ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। तो देखिए माना संख्या मान लेते हैं हम क्या, माना संख्या बराबर x। अब ये जो चार है और पांच के अनुपात में है और इनका गुणनफल बोल रहा है इक्यावन सौ बीस, तो ये लिखिए चार एक्स गुने पांच एक्स बराबर इक्यावन सौ बीस, क्योंकि गुणनफल बोल रहा है यानी चार और पांच का गुणनफल, तो चार एक्स पांच एक्स मानना है क्योंकि गुणनफल है इसलिए आपको मानना पड़ेगा। तो चार एक्स और एक पांच एक्स ये जो है, अब इसको गुना करेंगे तो बीस एक्स स्क्वायर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? बीस एक्स स्क्वायर। एक बीस एक्स स्क्वायर बराबर इक्यावन सौ बीस। अब यहां से काट दीजिए, बीस से काट दीजिए इक्यावन सौ बीस, लंबा नहीं करते यहीं काट देते हैं, ठीक है। चलिए थोड़ा सा लंबा मैं कर दे रहा हूं समझने के लिए। एक्स स्क्वायर बराबर हमारा क्या हो जाएगा, इक्यावन सौ बीस बटा ये बीस आ जाएगा। ये जीरो काटिए, ये जीरो काटिए, और ये दो से काटेंगे कितना आ जाएगा, ये हमारा दो सौ छप्पन आ जाएगा, दो सौ छप्पन ये आ गया। अब हमारा आया क्या, एक्स स्क्वायर बराबर दो सौ छप्पन। अब एक्स बराबर क्या आएगा, तो दो सौ छप्पन का ये स्क्वायर है, जब बराबर के दाहिने साइड आएगा तो ये रूट आ जाएगा इस पर दोस्तों। तो एक्स बराबर हमारा क्या हो जाएगा, एक्स बराबर हमारा हो जाएगा दो सौ छप्पन का वर्गमूल निकालेंगे कितना हो जाएगा, तो सोलह हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सोलह। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोनों संख्याओं का मासा, मासा क्या माने थे, ये एक्स माने तो, तो दोनों संख्या का मासा क्या आया दोस्तों, तो सोलह आया। यही हमारा आंसर हो गया। चलिए यहाँ मासा लिख देते हैं, ये संख्या लिखे थे, यहाँ मासा होना चाहिए। क्या होना चाहिए, मासा का मासा या HCF जो भी लिखिए। तो सही आंसर क्या हो गया, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए तीसरे नंबर पर दोस्तों, तीसरा नंबर आपका प्रश्न करा है, दो संख्याओं का अनुपात सात अनुपात नौ है, जबकि दोनों संख्याओं का अंतर दस है। बड़ी संख्या दो बार हो गया है, क्या है, दो बार यहाँ पे हो गया टाइपिंग। बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, क्या करना है, बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। अब जो है दोस्तों देखिए, यहां सिर्फ क्या बोला है कि दो संख्याओं का अनुपात सात अनुपात नौ है। क्या है, सात अनुपात नौ। ये सात अनुपात नौ है, जबकि संख्याओं का अंतर यहां बता रहा है दस। क्या बता रहा है, अंतर। तो ये सात एक्स लिखिए, अंतर, अंतर बोला था, अंतर माइनस का चिन्ह देंगे, ये नौ एक्स बराबर हमारा कितना है, तो दस है। अब यहां ये नहीं सोचिएगा माइनस में आएगा, ठीक है। तो क्या होगा, नौ एक्स में सात एक्स घटा देंगे तो दो एक्स आएगा, दो एक्स बराबर दस, तो एक्स बराबर यहीं से काट दीजिए तो दो पचे दस आया, कितना आया, पांच आया। अब हमसे पूछ रहा है कि बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, तो बड़ी संख्या क्या है, ये नौ एक्स है दोस्तों। तो नौ एक्स बराबर तो नौ और x का मान कितना आया? पाँच। तो बड़ी संख्या क्या आया? तो पैंतालीस आया दोस्तों। यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर हो गया आपका हमारा बी नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए चौथे नंबर प्रश्न दोस्तों। अब यहाँ बोल रहा है दो संख्याओं का योग यानी जोड़ 520 है, यदि दोनों संख्या का अनुपात 11 अनुपात 15 हो तो छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ आपसे छोटी संख्या ज्ञात करने के लिए बोल रहा है दोस्तों। तो देखिए ग्यारह, ये ग्यारह एक्स प्लस ये पंद्रह एक्स बराबर योग बोला था इसलिए हम प्लस का चिन्ह दिए बीच में, ये इसका योग कितना है 520। अब 11 और 15 को जोड़ दीजिएंगे तो कितना आ जाएगा, तो ये हमारा आ जाएगा छब्बीस, छब्बीस एक्स, छब्बीस एक्स बराबर पाँच सौ बीस। तो एक्स बराबर क्या होगा, छब्बीस से यहाँ काट दीजिए तो छब्बीस दूनी बावन, एक जीरो दे दीजिए, तो एक्स बराबर बीस आए दोस्तों। अब हमसे पूछ रहा है छोटी संख्या, क्या पूछ रहा है, छोटी संख्या। तो छोटी संख्या कितना है, तो ग्यारह एक्स। तो ग्यारह एक्स बराबर क्या होगा, तो ग्यारह और एक्स का मान कितना आया बीस। अब इसको गुना कर दीजिए तो ग्यारह दूनी बाईस यानी दो सौ बीस आ जाएगा। यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या आया, तो डी नंबर। तो दोस्तों आज यहीं तक। अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक बार शेयर कर दें। चलिए थैंक यू.